Hello everyone, Madhya Pradesh jail prahari 2018 के previous year questions में English का ये है Part-4 और इस वीडियो में डिस्कस कर रहे हैं फर्स्ट अक्टूबर शिफ्ट वन का पेपर। पहला क्वेश्चन है, choose the option that correctly sequences the following sentences. ये चार सेंटेंस दिए गए हैं, इनको सीक्वेंस में अरेंज करना है। इनको अरेंज करने के लिए क्या करते थे कि जो सीक्वेंस की फर्स्ट लाइन हो सकती है उसे सबसे पहले पता करते हैं। इनको, इनको अरेंज करने का एक तरीका ये भी होता है कि हर एक लाइन को हिंदी में कन्वर्ट किया जाए और फिर जो स्टोरी बन रही है वन बाय वन करके उनको अरेंज किया जाए। इसके लिए ज़रूरी है कि हमें हर एक English वर्ड का मीनिंग पता हो। उससे अच्छा है कि जो English, जो इनको अरेंज करने के तीन चार रूल्स होते हैं उनको याद करके भी इनको अरेंज किया जा सकता है। तो हम फर्स्ट लाइन देखेंगे, फर्स्ट लाइन कौन सी हो सकती है। फर्स्ट है the sap is used in making of maple syrup. अब यहाँ पर ये सैप लिखा हुआ है, सैप मतलब होता है रस। अब रस में कुछ ऐसी यूनिक चीज़ तो होती नहीं है कि उसके आगे द लगाया जाए। द एक डेफिनेट आर्टिकल होता है और द हमेशा कोई यूनिक चीज़ के आगे ही लगता है, जैसे कि सन हो गया, अर्थ हो गया, मून हो गया, लेकिन सैप के आगे द नहीं लगता है। लेकिन द लग सकता है उस केस में जब सैप के बारे में इसके पहले कुछ बताया गया हो। अब इसके आगे द लगाए मतलब सैप के बारे में कुछ पहले बताया गया होगा, इसलिए इसके आगे द लगाए, तो ये पहली लाइन नहीं हो सकती है। अब सैप के बारे में किस लाइन में बताया गया है वो हमें देखना है। सेकंड में सैप कहीं नहीं लिखा है, थर्ड में सैप नहीं लिखा है, फोर्थ में यहाँ पर सैप लिखा हुआ है, इट्स सैप, तो ये पहली लाइन हो सकती है। The tree is commercially valued for its sap. Tree है, ट्री के आगे द लगा हुआ है, द एक डेफिनेट आर्टिकल होता है और ट्री में कुछ ऐसी स्पेशलिटी नहीं होती है कि उसके आगे द लगाया जाए। अब द लगाए इसका मतलब यह है कि ट्री के बारे में भी पहले कुछ बताया गया होगा, तो ये फोर्थ नंबर का भी पहली लाइन नहीं हो सकती है सीक्वेंस की। तो दो लाइन हमने कैंसिल कर दी, फर्स्ट वाली और फोर्थ वाली। तो सबसे पहले हम ऑप्शन से इनको नेग्लेक्ट कर लेते हैं। फर्स्ट ऑप्शन में फोर स्टार्टिंग में लिखा हुआ है और फोर्थ नंबर की पहली लाइन नहीं हो सकती है, तो फर्स्ट ऑप्शन कैंसिल। इसी तरह से फोर्थ वाला ऑप्शन भी कैंसिल हो जाएगा। अब सेकंड और थर्ड बचे। सेकंड नंबर है sugar sapple, sugar maple is a hard maple tree, ये पहली लाइन हो सकती है सेकंड नंबर की। थर्ड है it grows as, ये इट लिखा हुआ है, इट क्या होता है, इट एक प्रोनाउन होता है और कभी भी सीक्वेंस की पहली लाइन प्रोनाउन से स्टार्ट नहीं होती है और इट एक प्रोनाउन है, तो थर्ड वाली भी पहली लाइन नहीं होगी, तो बची केवल ये सेकंड वाली, तो सेकंड वाली फर्स्ट लाइन हो जाएगी। अब हम टू देखते हैं, टू कौन से ऑप्शन में मिल रहा है, टू केवल यहाँ पर सेकंड ऑप्शन में ही मिल रहा है और ये थर्ड वाला भी कैंसिल हो जाएगा क्योंकि थ्री नंबर की लाइन फर्स्ट नहीं हो सकती है, तो सेकंड वाला ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। पहले आएगी सेकंड, फिर थर्ड, फिर फोर्थ और फिर वन, ये इसका राइट सीक्वेंस हो जाएगा।
सेकेंड क्वेश्चन है, choose the correct form of modal auxiliary verb for the given sentence. यहाँ पर मॉडल वर्ब लगानी है। Maria is not answering her phone though I have called her thrice. Though का मतलब होता है यद्यपि या हालांकि। हालांकि मैं उसे तीन बार कॉल कर चुकी हूँ फिर भी मारिया फ़ोन का आंसर नहीं दे रही है। शी फिर ब्लैंक्स बी एस्लीप। एस्लीप मतलब होता है सोया होना, तो शायद वह सोई हुई है, इस तरह से बताना है कि फ़ोन का आंसर नहीं दे रही है तो वह सोई हुई, इसके लिए यहाँ पर वर्ब लगानी है। ये एस्लीप है। एक और वर्ड होता है स्लीप। स्लीप और एस्लीप ये दोनों सेम ही होते हैं, लेकिन में इस इन दोनों में स्लाइटली इतना डिफरेंस होता है कि स्लीप एक एक्शन वर्ड है, इसका मतलब होता है कुछ काम होना, ये एक वर्ब होता है, और एस्लीप एक एडजेक्टिव है, ये एक स्टेट को बताता है, एक अवस्था बताता है, एक स्टेट को, या कंडीशन बोल दें कि सोया होना, सोए होने की अवस्था बता रहा है ये एस्लीप यहाँ पर। जैसे बोले कि वह सो रहा है तो इसके लिए बोलेंगे ही इज स्लीपिंग, स्लीप में I N G लग जाएगा, ही इज स्लीपिंग. और ही इज एस्लीप अगर बोलेंगे तो इसका मतलब ये हुआ वह सोया हुआ है। यहाँ पर ये एक एक्शन बता रहा है, वह सो रहा है, और यहाँ पर ही इज एस्लीप, वह सोया हुआ है, एक अवस्था बता रहे हैं। तो फर्स्ट ऑप्शन है ऑट। ऑट ड्यूटी के लिए यूज़ करते हैं, तो यहाँ पर ड्यूटी वाली कुछ बात नहीं हो रही है, ये ऑप्शन कैंसिल। शुड सजेशन के लिए या फिर चाहिए वाले सेंस में यूज़ करते हैं, तो she should be asleep soon, चाहिए ये वाला, तो ये ऑप्शन भी कैंसिल। और थर्ड है माइट। माइट संभावना या पॉसिबिलिटी के लिए यूज़ करते हैं, तो ये यहाँ पर आ सकता है कि वह फ़ोन का आंसर नहीं दे रही है, शायद वह, शायद वह सोई हुई है, तो ये संभावना बता रही है कि शायद वह सोई हुई है, तो ये थर्ड वाला आ सकता है। फोर्थ है नीड टू। नीड टू का मतलब भी चाहिए के लिए यूज़ करते हैं कि करने की ज़रूरत है, तो सोने की ज़रूरत है ऐसे तो बोलेंगे नहीं, तो ये वाला ऑप्शन भी कैंसिल। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा थर्ड ऑप्शन माइट। थर्ड है choose the correctly punctuated sentence. Punctuation sign लगाने इनमें। The speaker was saying I am happy to when the bomb exploded. मतलब स्पीकर यहाँ पर कह रहा है कि आई एम हैप्पी टू, मतलब वह बोल रहा था आई एम हैप्पी टू, इतना बोला, व्हेन द बॉम्ब एक्सप्लोडेड, जब बॉम्ब एक्सप्लोड हो गया, मतलब जब बॉम्ब एक्सप्लोड हुआ तब स्पीकर यह कह रहा था कि आई एम हैप्पी टू, इतना ही कह पाया और बॉम्ब एक्सप्लोड हो गया।
तो यहाँ पर अगर साइन देखें तो यहाँ पर जब जब भी कुछ कोई कहता है सेइंग तो उसको इन्वर्टेड कॉमा में लिखते हैं, जैसे यहाँ पर लिखा हुआ है। तो ये यहाँ पर कुछ भी नहीं है, फर्स्ट वाला ऑप्शन कैंसिल हो जाएगा। सेकंड में देखें द स्पीकर वॉज सेइंग, फिर कॉमा लगाए, ठीक है। फिर आई एम हैप्पी टू, यहाँ पर एक क्वेश्चन मार्क यहाँ पर नहीं आएगा क्वेश्चन। और दूसरी चीज़ यहाँ पर ये इन्वर्टेड कॉमा स्टार्ट तो हुआ है लेकिन यहाँ पर कहीं एंड नहीं हुआ है। जब भी ये इन्वर्टेड कॉमा स्टार्ट होता है तो एंड भी होता ही है, तो यहाँ पर नहीं हो रहा है ऐसा, तो ये वाला ऑप्शन भी cancel. Third, the speaker was saying, फिर कॉमा आ गया, यहाँ तक ठीक है। आई एम हैप्पी टू, फिर डैश और फिर व्हेन द बॉम्ब एक्सप्लोडेड, यहाँ पर फिर ये क्वेश्चन मार्क आ गया। क्वेश्चन मार्क नहीं आएगा क्योंकि ये क्वेश्चन नहीं पूछा जा रहा है, यहाँ पर बताया जा रहा है कि जब बॉम्ब एक्सप्लोड हुआ, तो ये वाला ऑप्शन भी कैंसिल। तो बचा ये फोर्थ वाला, the speaker was saying, comma यहाँ पर आ जाएगा आई एम हैप्पी टू, ये इन्वर्टेड कॉमा में आ रहा है और इतना यहाँ पर ये इन्वर्टेड कॉमा एंड भी हो गया। फिर dash when the bomb exploded, जब बॉम्ब एक्सप्लोड हुआ तो स्पीकर कह रहा था कि आई एम हैप्पी टू इतना, और फिर बॉम्ब एक्सप्लोड हो गया। तो इसमें सही लगे हुए हैं, ये फोर्थ ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है choose the word that is opposite in the meaning to the highlighted word given below. Highlighted word का अपोजिट यहाँ पर देखना है, चार ऑप्शंस में से जो हाईलाइटेड वर्ड होगा वो। In his weakened state his illness is likely to recur, यहाँ पर हाईलाइटेड वर्ड यही है। रिक्योर मतलब होता है मतलब वापस आना या वापस लौट कर आना, वापस लौट कर आना या फिर वापस लौटना। अब in his weakened state, weakened state मतलब बहुत ही जो कमज़ोर वाली अवस्था होती है, हिज इलनेस जो उसकी बीमारी है, इज लाइकली टू रिक्योर मतलब वापस लौट कर आ सकती है उसकी बीमारी। तो इस रिक्योर के लिए अपोजिट देखना है, वापस लौट कर आना इसके लिए। फर्स्ट है ऑकर, ऑकर मतलब होता है होना, कुछ चीज़ जो हो रही होती है, तो ये वापस लौट कर का अपोजिट तो कुछ हो नहीं रहा है। और सेकंड है रीअपियर, रीअपियर भी होता है कि वापस से वापस से अपीयर होना, तो ये तो इसका सेम जैसे ही हो गया, पर अपोजिट देखना है। थर्ड है कंटिन्यू, कंटिन्यू भी है कि जो चल रहा है हमेशा, रुका नहीं है, तो ये भी इसका अपोजिट नहीं हो रहा है। फोर्थ होता है हॉल्ट, हॉल्ट का मतलब होता है रुकावट या रुकना, इसका मतलब होता है हॉल्ट मतलब रुकावट, तो वापस लौट कर आना, तो इसका अपोजिट हो जाएगा ये फोर्थ रुकावट, हॉल्ट इसका राइट आंसर हो जाएगा। फिफ्थ है choose the appropriate conjunction for the given sentence. Conjunction यहाँ पर लगाना है। Thomas needs to work hard, Thomas को वर्क हार्ड, हार्ड वर्क करने की ज़रूरत है। Dash he wants to pass the examination, तो यहाँ पर कंजक्शन लगाना है। फर्स्ट है देन, देन का मतलब होता है तो, और थॉमस को, थॉमस को हार्ड वर्क करने की ज़रूरत है तो तो वह exam pass, he want to have pass the examination, वह एग्जाम को पास करना चाहता है, तो यहाँ पर ये देन तो नहीं लग सकता है। फोर्थ सेकंड है ऑल्सो, ऑल्सो का मतलब भी, तो ये भी नहीं लगेगा। सो मतलब इसलिए, इसलिए वह एग्जाम पास करना चाहता है, तो ये, ये भी नहीं आ सकता है यहाँ पर। इफ मतलब होता है यदि, यदि वह एग्जाम पास करना चाहता है तो थॉमस को हार्डवर्क करने की ज़रूरत है, तो ये इसका आंसर हो जाएगा इफ, यहाँ पर आ जाएगा इफ। थॉमस को हार्डवर्क करने की ज़रूरत है यदि वह एग्जाम पास करना चाहता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा फोर्थ ऑप्शन। सिक्स्थ है choose the appropriate preposition for the given sentence. यहाँ पर प्रीपोजिशन फिल करनी है। The author graduated dash high school and enrolled himself dash a prestigious college to study politics. First option है इन। इन यहाँ पर नहीं आएगा क्योंकि यहाँ पर पास्ट टेंस लिखा हुआ है। ग्रेजुएट अगर करंट में चल रहा होता तो इन आ जाता, लेकिन पास्ट टेंस यहाँ पर लिखा हुआ है ग्रेजुएटेड, तो यहाँ पर इन नहीं आएगा। सेकंड ऑप्शन है आउट फ्रॉम। फ्रॉम आ सकता है यहाँ पर, लेकिन आउट यहाँ पर नहीं आएगा, आउट फ्रॉम एक साथ नहीं आएगा, यहाँ पर आएगा फ्रॉम, क्योंकि ग्रेजुएट के केस में फ्रॉम यूज करते हैं और पास्ट टेंस यहाँ पर लिखा हुआ है कि ग्रेजुएट कहाँ से हुए, तो से वाले सेंस में यहाँ पर फ्रॉम यूज किया जाएगा और फ्रॉम थर्ड ऑप्शन में लिखा है। फोर्थ में इनटू, इनटू यहाँ पर नहीं आ सकता क्योंकि इनटू जब तब यूज करते हैं जब कुछ मोशन वाली चीज़ से दूसरे में जा रहे होते हैं, तो ये इनटू भी नहीं आएगा, तो यहाँ पर आ जाएगा फ्रॉम और एंड एनरोल्ड हिमसेल्फ यहाँ पर आ जाएगा at, at a prestigious college to study politics. अब यहाँ पर इन भी आ सकता था, लेकिन इन क्यों नहीं आएगा, क्योंकि ये एक फिक्स जगह हो गई और एक छोटी जगह। इन वहाँ आता है कुछ बड़ी जगह जैसे भोपाल, इंदौर, वहाँ यूज़ करते हैं, लेकिन उस जब सिटी के अंदर कोई चीज़ यूज़ की जाती है तो उसके आगे एट यूज़ किया जाता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा थर्ड। सेवन क्वेश्चन है choose the option that best explains the highlighted expression. Highlighted expression का बेस्ट एक्सप्लेन्स मतलब सेम मीनिंग वाला चारों ऑप्शंस में से एक देखना है। I can never play pranks on people. Prank मतलब होता है मजाक, मैं लोगों के साथ मजाक नहीं कर सकता हूँ बिकॉज क्योंकि I can't keep a straight face, क्योंकि मैं एक स्ट्रेट फेस नहीं रख सकता हूँ। इसका मतलब होता है एक सीधा फेस, एक नॉर्मल फेस नहीं रख सकता हूँ, नहीं बना सकता हूँ। तो इसका सेम देखना है ऑप्शंस में से। फर्स्ट है can't say the punch line well, क्योंकि मैं पंच लाइन ठीक से नहीं बोल सकता हूँ, तो ये इसका सेम तो नहीं हो रहा है, ये कैंसिल हो जाएगा। सेकंड है रिमेंबर द जोक वेल, क्योंकि मैं जोक्स को ठीक से रिमेंबर याद नहीं रख सकता हूँ, तो ये भी इसका सेम नहीं हो रहा है, ये ऑप्शन भी कैंसिल हो जाएगा। थर्ड है pretend to look serious. Pretend मतलब होता है दिखावा और लुक सीरियस, सीरियस क्योंकि मैं सीरियस दिखने का दिखावा नहीं कर सकता हूँ, तो ये इसका आंसर हो सकता है, सेम जा रहा है ये इससे। फोर्थ है एक्ट वेल, क्योंकि मैं ठीक से एक्ट नहीं कर सकता हूँ, तो ये भी इसका नहीं हो सकता है सेम, ये ऑप्शन भी कैंसिल। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा third option, pretend to look serious. Next है choose the option that best transforms the given sentence into active voice. Active voice में से चेंज करना है, ये पैसिव वॉइस में दिया गया है। Carrot seeds were being planted by the gardener. अब यहाँ वर बीइंग लगा हुआ है, वर बीइंग कहाँ लगता है? पास्ट कंटिन्यूअस में लगता है पैसिव वॉइस में, और पैसिव वॉइस में वर बीइंग लगता है तो एक्टिव वॉइस में इसका स्ट्रक्चर क्या होता है? सब्जेक्ट आता है प्लस पास्ट कंटिन्यूअस में वॉज या फिर वर, इसके बाद आता है वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी लगती है हेल्पिंग वर्ब के बाद, और उसके बाद ऑब्जेक्ट आता है। तो यहाँ पर सबसे पहले सब्जेक्ट लिखेंगे, तो इस वाले टेंस, इस वाले सेंटेंस में से जो ऑब्जेक्ट होगा वो सब्जेक्ट बनेगा, क्योंकि वॉइस में सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट आपस में चेंज हो जाते हैं। तो सब्जेक्ट क्या हो जाएगा? दी गार्डनर। ऑप्शंस में से चेक करें, दी गार्डनर, दी गार्डनर सब में सेम लिखा हुआ है। उसके बाद आएगी हेल्पिंग वर्ब वॉज या वर में से। दी गार्डनर सिंगुलर सब्जेक्ट है तो इसके साथ लगेगा वॉज। दी गार्डनर वॉज, फिर was being. Second option cancel हो जाएगा क्योंकि यहाँ पर बीइंग लिखा हुआ है और बीइंग हमेशा पैसिव वॉइस में आता है, बल्कि हमें एक्टिव वॉइस में इसे चेंज करना है, तो सेकंड ऑप्शन कैंसिल। थर्ड में लिखा हुआ है हैज़। हैज़ प्रेजेंट टेंस में यूज़ किया जाता है जबकि ये पास्ट टेंस का सेंटेंस है, तो थर्ड ऑप्शन भी कैंसिल। और फोर्थ में लिखा हुआ है हैज़ बीन, तो ये भी प्रेजेंट टेंस का सेंटेंस हो जाएगा, ये भी गलत। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा फर्स्ट ऑप्शन। वॉज के बाद क्या आएगा? वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी। वर्ब की फर्स्ट फॉर्म क्या हो जाएगी? प्लांट, और उसमें आईएनजी लग गया प्लांटिंग। फिर ऑब्जेक्ट, तो ऑब्जेक्ट हो जाएगा कैरेट सीड्स, जो कि यहाँ पर सब्जेक्ट था। तो फर्स्ट ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है ninth question, choose the most suitable determiner. Determiner यहाँ पर फिल करना है। दी बॉय सेड, बॉय ने कहा, there was only dash piece still missing from his jigsaw puzzle. First है लिटिल। लिटिल यहाँ पर नहीं आएगा क्योंकि लिटिल ना के बराबर चीज़ों में यूज़ किया जाता है या फिर होती ही नहीं है, बिल्कुल ही लिटिल मतलब है ही नहीं। लेकिन ओनली लिखा हुआ है तो नो के बराबर चीज़ यहाँ पर नहीं हो रही है। सेम टू सेम यहाँ पर फ्यू का भी सेम मीनिंग होता है। लिटिल यूज़ करते हैं अनकाउंटेबल के लिए और फ्यू काउंटेबल के लिए, लेकिन मीनिंग दोनों का सेम होता है, तो ना लिटिल आएगा और ना ही फ्यू आएगा। थर्ड है वन। वन यहाँ पर आ सकता है, there was only one piece still missing. और फोर्थ है सिंगल। सिंगल भी यहाँ पर नहीं आएगा क्योंकि ओनली लिखा हुआ है, तो फोर, फोर्थ ऑप्शन भी कैंसिल, तो यहाँ पर आ जाएगा वन।
टेंथ है स्पॉट द एरर. यहाँ पर एरर देखनी है सेंटेंस में। I will return back to town soon. यहाँ पर एरर ये है कि रिटर्न और बैक दोनों साथ में लिखे हुए हैं। रिटर्न के साथ बैक यूज़ नहीं किया जाएगा क्योंकि रिटर्न का मतलब भी वापस लौटना होता है और बैक का मतलब एक तरह से वापस आना ही होता है, बैक होना, तो इसके साथ बैक नहीं आएगा और फिर ये करेक्ट हो जाएगा I will return to town soon. ये थर्ड ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। फर्स्ट है, फर्स्ट में आई विल रिटर्न बैक, तो ये दोनों साथ में नहीं आएंगे, ये कैंसिल। थर्ड है आई विल रिटर्न, इसमें एस नहीं लगेगा, ये ऑप्शन भी कैंसिल और थर्ड राइट हो जाएगा। फोर्थ है I return, इसमें तो हेल्पिंग वर्ब ही नहीं है, ये ऑप्शन भी कैंसिल। थर्ड हो जाएगा राइट। इलेवेंथ है choose the appropriate option that changes the given sentence into passive voice. Passive voice में से चेंज करना है या एक्टिव वॉइस में दिया गया है। People speak English all over the world, ये सब्जेक्ट हो जाएगा, स्पीक वर्ब और English object, all over the world ये एक्स्ट्रा पार्ट हो जाएगा। ये सिंपल प्रेजेंट का सेंटेंस है क्योंकि सिंपल प्रेजेंट में अगर सब्जेक्ट सिंगुलर होता है तो वर्ब के साथ एस या एस लगाते हैं और अगर सब्जेक्ट प्लूरल होता है तो एस या एस नहीं लगाते हैं। यहाँ पर सब्जेक्ट प्लूरल है, पीपल ये प्लूरल होता है, इसलिए स्पीक के साथ एस, एस या एस कुछ भी नहीं लगाया गया है। तो ये सिंपल प्रेजेंट का सेंटेंस हो गया। सिंपल प्रेजेंट में पैसिव वॉइस में चेंज करने का स्ट्रक्चर होता है सब्जेक्ट प्लस उसके बाद is, are या एम, तीनों में से कुछ एक हेल्पिंग वर्ब आती है, प्लस उसके बाद वर्ब की third form plus by and then last में ऑब्जेक्ट आता है। सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट आपस में चेंज हो जाते हैं तो सब्जेक्ट वो आएगा जो कि ऑब्जेक्ट था, ऑब्जेक्ट है यहाँ पर English. तो फर्स्ट ऑप्शन में ऑल ओवर दी वर्ल्ड लिखा हुआ है, ऑल ओवर दी वर्ल्ड ये एक्स्ट्रा पार्ट है, इसको सेंटेंस के स्टार्टिंग में भी लिख सकते हैं और सेंटेंस के लास्ट में भी लिख सकते हैं, तब भी करेक्ट होगा। तो यहाँ पर स्टार्टिंग में लिखा है ऑल ओवर दी वर्ल्ड, ठीक है। इसके बाद English जो सब्जेक्ट था वो यहाँ पर लिखा है वॉज, वॉज यहाँ पर नहीं आएगा क्योंकि वॉज पास्ट टेंस में यूज़ करते हैं, English के साथ is use होगा क्योंकि English एक सिंगुलर सब्जेक्ट है तो इज आएगा, वॉज नहीं आएगा, ये option cancel. Second all over the world people, people नहीं आएगा क्योंकि ये ऑब्जेक्ट बनेगा, सब्जेक्ट नहीं बनेगा, ये ऑप्शन कैंसिल। थर्ड में English, फिर इज, इसके बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है और स्पीक है फर्स्ट फॉर्म, स्पीक की थर्ड फॉर्म होती है स्पोकन, ये सही है। और इसके बाद आ जाएगा बाय, फिर ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट है यहाँ पर पीपल, तो बाय पीपल यहाँ पर इसलिए नहीं लिखा है क्योंकि पीपल एक अननोन, अननोन सब्जेक्ट है, इसलिए यहाँ पर नहीं लिखा गया। अगर लिख देते इसके बाद बाय पीपल तो भी करेक्ट होता, और नहीं लिखा है तो भी करेक्ट होगा। English is spoken by people all over the world, तब भी करेक्ट होता। तो English is spoken, इसके बाद ऑल ओवर द वर्ल्ड जो एक्स्ट्रा पार्ट था वो लिख दिया, तो ये इसका राइट आंसर हो सकता है। यही है राइट आंसर, क्योंकि फोर्थ वाले में वॉज फिर से लिखा हुआ है और वॉज यहाँ पर नहीं आएगा, ये पास्ट टेंस में यूज होता है, तो थर्ड ऑप्शन राइट है। ट्वेल्थ क्वेश्चन है, choose the appropriate form of the tense for the given sentence. Tense के अकॉर्डिंग करेक्ट वर्ब लगानी है यहाँ पर। The lights blanks out while I फिर ब्लैंक्स द पाइप। तो पहले वाले ब्लैंक्स में देखते हैं कौन सी वर्ब आ सकती है। वेंट, वेंट, वॉज गोइंग और वॉज गोइंग, मतलब गो के अकॉर्डिंग, मतलब गो की ये करेक्ट फॉर्म हमें लगानी है फर्स्ट वाले ब्लैंक्स में। सेकंड में क्या आएगा, was fixing, fix, was fixing, फिर फिक्स्ड। इसमें फिक्स की करेक्ट फॉर्म लगानी है फिक्स। तो पहला ऑप्शन देखते हैं। पहला ऑप्शन अगर यहाँ पर वेंट लिखेंगे, went, the lights went out, इसका मतलब हुआ the lights went out, light चली गई। वाइल का मतलब होता है जब, जब the lights went out while I was fixing the pipe, light चली गई जब मैं पाइप फिक्स कर रहा था, तो ये आंसर हो सकता है। सेकंड में लिखा है वेंट और फिक्स, अगर यहाँ पर फिक्स लिखेंगे तो इसका मतलब होता है मैं पाइप फिक्स करता हूँ, क्योंकि प्रेजेंट, सिंपल प्रेजेंट हो जाएगा अगर फिक्स लिखेंगे तो। लाइट चली गई जब मैं पाइप फिक्स करता हूँ, तो ऐसा तो है नहीं जब भी पाइप फिक्स करता है तो लाइट चली जाती है, तो ये नहीं होगा सेकंड वाला। थर्ड में लिखा है वॉज गोइंग, वॉज गोइंग मतलब the lights was going out, light जा रही थी while I was fixing the pipe, light जा रही थी जब मैं पाइप फिक्स कर रहा था। तो लाइट जा रही थी, ऐसा तो है नहीं कि लाइट धीरे धीरे चल के जा रही थी, लाइट तो एक बार में ही चली जाती है, तो ये कंटिन्यूस वाली वर्ब यहाँ पर नहीं लगेगी, वॉज गोइंग नहीं आएगा। इसी तरह से फोर्थ में भी लिखा है वॉज गोइंग, तो ये ऑप्शन भी कैंसिल, तो फर्स्ट वाला ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा, the lights went out while I was fixing the pipe, light चली गई जब मैं पाइप फिक्स कर रहा था। थर्टींथ है, choose the appropriate form of the tense for the given sentence. He dash jogging in the park every morning. यहाँ पर एवरी मॉर्निंग लिखा हुआ है, तो एवरी जब भी ये रोज, हर रोज वाली बात की जाती है तो वहाँ पर सिंपल प्रेजेंट का, सिंपल प्रेजेंट का सेंटेंस ही बनता है, सिंपल प्रेजेंट की वर्ब आती है, क्योंकि यहाँ पर एवरी लिखा हुआ है, हर रोज, हर रोज जाता है वो, इस तरह से। तो फर्स्ट में लिखा है वेंट, वेंट मतलब ये गया, ही वेंट जॉगिंग, तो वेंट के साथ तो जॉगिंग लगता भी नहीं है, ये गलत हो जाएगा।
सेकंड है बी गोइंग, ये भी नहीं आएगा क्योंकि कंटिन्यूअस और ये करेक्ट हो भी नहीं रहा है, ही बी गोइंग, तो ये गलत। और थर्ड में लिखा हुआ है गो, ही के साथ गो नहीं लगता है क्योंकि ही सिंगुलर है तो गो नहीं लगेगा, इसमें ई एस भी साथ में लगेगा क्योंकि ही एक सिंगुलर सब्जेक्ट है इसलिए वर्ब में एस या ई एस लगेगा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ये goes. He goes jogging in the park every morning, वह जॉगिंग पे जाता है पार्क में एवरी मॉर्निंग। फोर्थ, फोर्टीन्थ है choose the appropriate prepositional phrase. Prepositional phrase यहाँ पर लगाने हैं। He he succeeded dash his perseverance and hard work. Perseverance मतलब होता है दृढ़ता, दृढ़ता, और हार्ड वर्क मतलब तो हार्ड वर्क। वह सक्सीड हुआ तो in virtue of, with virtue of, on, by. Virtue के साथ यहाँ पर बाय यूज करते हैं, इसका आंसर हो जाएगा बाय वर्च्यू ऑफ। इसका मतलब होता है मतलब इसके द्वारा या फिर इसके आधार पर, इसके आधार पर वह सक्सीड हुआ तो ही succeeded by the virtue, by virtue of his his perseverance and hard work. वह सक्सीड हुआ किसके आधार पर? अपनी दृढ़ता और हार्ड वर्क के आधार पर। तो फोर्थ वाला राइट हो जाएगा। फिफ्टींथ है choose the option with the appropriate prefix. Prefix यहाँ पर लगाना है। My younger sister is very dash sociable, does she does not enjoy mixing with people unknown to her. अब ये सोशेबल है, इसके साथ प्रीफिक्स लगाना है। अन, फर्स्ट है अन, अन सोशेबल के साथ अन ही यूज़ किया जाता है, इनको याद करना पड़ता है जो प्रीफिक्स होती हैं, और तो इसके साथ हो जाएगा अनसोशेबल हो जाएगा ये, नॉन यूज़ नहीं होगा, इन भी नहीं आता, डिस भी नहीं आता है, तो सोशेबल के साथ हमेशा अन प्रीफिक्स ही यूज़ किया जाता है, तो फर्स्ट ऑप्शन राइट हो जाएगा। सिक्सटीन्थ है choose the option that best transform the given sentence into one using an adverb. Adverb का यूज़ करके इन दोनों सेंटेंसेस को एक में मर्ज करना है इस तरह से कि बेस्ट ट्रांसफॉर्म्स, इसका मतलब होता है जो क्वेश्चन में बोला गया है उसका मीनिंग चेंज नहीं होना चाहिए। The examination was over, examination over हो गए। The children were happy, children खुश थे। पहला है the examination being over had the children be happy, ये चिल्ड्रन के पहले हैड लगा दिया गया है, हैड चिल्ड्रन के पहले यूज़ नहीं किया जाएगा, ये इंट्रोगेटिव में चला जाएगा, ये ऑप्शन गलत। दूसरी चीज़ एडवर्ब का यूज़ करके इन दोनों सेंटेंसेस को एक में बदलना है और कहीं पर भी कोई एडवर्ब यूज़ नहीं की गई है, तो ये फर्स्ट नहीं होगा। Second, as the children were happy, जैसे ही चिल्ड्रन हैप्पी थे, because क्योंकि the examination was over, examination over हो गए।
ये बिकॉज यहाँ पर नहीं आएगा क्योंकि एज ऑलरेडी स्टार्टिंग में यूज़ कर लिया गया है, बिकॉज की यहाँ पर कोई नीड नहीं है, ये गलत हो जाएगा। थर्ड है as the examination was over, जैसे ही एग्जामिनेशन ओवर हुए तो the children were happy, children खुश थे, ये हो सकता है इसका आंसर। फोर्थ है हैप्पी वर द चिल्ड्रन, ये तो स्ट्रक्चर ही गलत हो गया क्योंकि चिल्ड्रन सब्जेक्ट है, हैप्पी एक वर्ब है, सब्जेक्ट स्टार्टिंग में आता है, ये गलत हो जाएगा। इसका राइट आंसर हो जाएगा थर्ड। सेवनटीन क्वेश्चन है choose the correct form of the verb that is in agreement with the subject. Subject के अकॉर्डिंग वर्ब लगानी है। A good hotel dash one that dash the best services to its guest. A good hotel best services to its guest. पहला है was, a good hotel was one that provide the best services to its guest. एक गुड होटल वो होती थी, पास्ट की बात की जा रही है, जो अपने गेस्ट को बेस्ट, बेस्ट सर्विस प्रोवाइड करती है। अब ये एक पास्ट में ले लिया, दूसरा प्रेजेंट में ले लिया, यहीं पर ये गलत हो गया क्योंकि वॉज पास्ट में यूज़ करते हैं और प्रोवाइड प्रेजेंट में। सेकंड है हैज़ इज प्रोवाइडिंग। अगर ये इज प्रोवाइडिंग यहाँ पे लगाएंगे मतलब एक कंटिन्यूस की बात चल रही है कि अपने सर्विस गेस्ट को बेस्ट सर्विसेज प्रोवाइड कर, कर रही है, ऐसे तो ऐसा तो है नहीं कर रही है कल के दिन बंद कर देगी। गुड होटल का मतलब वही होता है जो कि अपने गेस्ट को बेस्ट सर्विसेज प्रोवाइड करे, हमेशा यही रहेगा, तो एक कंटिन्यूस की वर्ब यहाँ पर नहीं लगेगी। थर्ड है is, a good hotel is one that provides the best services to its guest. एक गुड होटल वो होती है जो कि अपने गेस्ट को बेस्ट सर्विसेज प्रोवाइड करे, ये हो सकता है इसका आंसर। फोर्थ है आर। गुड होटल एक सिंगुलर सब्जेक्ट है, सिंगुलर के साथ आर यूज नहीं किया जाता है, तो यहीं पर ये गलत हो गया, फोर्थ नहीं होगा, तो थर्ड ऑप्शन इसका राइट हो जाएगा। एटीन्थ है choose the correct form of the verb. Verb लगानी है यहाँ पर। माय कार ब्रोक डाउन, मेरी कार ब्रोक डाउन हो गई मतलब टूट गई, खराब हो गई। सो इसलिए डैश आई फिर blanks continue my journey. Continue my journey, देखो कार टूट गई है या टूट फूट गई है तो जर्नी कंटिन्यू तो हो ही नहीं सकती है, यहाँ पर कुछ निगेटिव में लगाना पड़ेगा। मेरी कार टूट गई है, ब्रोक डाउन हो गई है, इसलिए मैं अपनी जर्नी कंटिन्यू नहीं कर सकता हूँ। तो सकता हूँ वाले सेंस में जब भी ऐसा आता है तो हम कैन लगाते हैं, I can not continue my journey. अब यहाँ पर कैन यूज़ नहीं होगा वो इसलिए क्योंकि यहाँ पर ये ब्रोक लिखा हुआ है, पास्ट टेंस की वर्ब लगाई जा रही है, तो कैन का पास्ट फॉर्म ही लगाना पड़ेगा। यहाँ आ जाएगा कुड नॉट.
I could not continue my journey, मेरी कार ब्रोक डाउन हो गई है, टूट गई है, इसलिए मैं अपनी जर्नी कंटिन्यू नहीं कर सकता हूँ। तो यहाँ आ जाएगा could not, second option. Would not भी नहीं आएगा। थर्ड है कुड नॉट हैव, ये भी नहीं आएगा क्योंकि हैव के बाद हमेशा वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है और यहाँ कंटिन्यू लिखा हुआ है तो ये भी गलत ही हो जाएगा। और फोर्थ में सेम फिर से हैव है, ये भी गलत। सेकंड ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। नाइनटीन्थ है आर्टिकल्स, यहाँ पे आर्टिकल फिल करने हैं। I wanted to buy dash pair of sneakers for dash supermarket but was confused when I saw when I saw dash varied patterns colours and brands. अब यहाँ पेयर ऑफ स्नीकर्स लिखा हुआ है, पेयर की केस में हमेशा हम ए यूज़ करते हैं क्योंकि पेयर की बात की जा रही है और आर्टिकल में केवल ए, एन या फिर दा ही यूज़ कर सकते हैं। अब ऐसा तो है नहीं कि दो पेयर तीन पेयर, वो तो आर्टिकल में ऑप्शन भी नहीं रहते हैं, केवल एक का ही ऑप्शन रहता है। तो फर्स्ट वाले में आ जाएगा ए, तो पहला ब्लैंक्स मालूम चल गया, ए आ जाएगा यहाँ पे। तो सेकंड वाला नहीं हो सकता, दा लिखा है। थर्ड भी नहीं हो सकता, दा लिखा है। फर्स्ट और फोर्थ में से देखना पड़ेगा। A pair of sneakers at, अब फर्स्ट में देखें तो ये एन लिखा हुआ है, सुपर मार्केट। सुपर मार्केट के पहले एन यूज़ नहीं होगा, क्यों? क्योंकि सुपर मार्केट को हिंदी से लिखेंगे तो सा से लिखेंगे, सुपर मार्केट। हिंदी से देखते हैं हमेशा आर्टिकल्स में स्वर या व्यंजन को, तो ये सुपर मार्केट में सा ये एक व्यंजन है और व्यंजन के आगे हमेशा ए लगाते हैं। यहाँ पर लिखा हुआ है एन फर्स्ट ऑप्शन में, तो ये फर्स्ट ऑप्शन भी कैंसिल, तो बचा केवल ये लास्ट वाला। अब इसमें आ जाएगा द, द सुपर मार्केट। अब यहाँ पर द क्यों आया? क्योंकि सुपर मार्केट कौन सा सुपर मार्केट, जहाँ से मैं पेयर ऑफ स्नीकर्स खरीदना चाहता हूँ, इसको पहले स्पेसिफाई कर दिया गया है, इसलिए यहाँ पर द आ गया। तो ए द और लास्ट वाले में फिर से द आ जाएगा। The varied, the varied patterns of colours and brands, किस चीज़ के? पेयर ऑफ स्नीकर्स के, फिर से स्पेसिफाई कर दिया पहले, इसलिए यहाँ पर द लगेगा। फोर्थ ऑप्शन इसका राइट हो जाएगा। ट्वेंटी है आर्टिकल्स, आर्टिकल्स लगाने हैं। My friend found one rupee note on the road, मेरे फ्रेंड को रोड पर एक रुपए का नोट मिला। He decided to give it to dash beggar, उसने डिसाइड किया वो उसे दे देगा बैगर को। फर्स्ट है ए, अब वन रुपी नोट है तो वन को हम हिंदी में लिखेंगे वन, ऐसे लिखते हैं वन, तो व, वा एक व्यंजन होता है, इसके आगे ए ही आएगा, एन तो कभी आ नहीं सकता है क्योंकि ये स्वर नहीं है, एन नहीं आएगा, तो एन वाला ऑप्शन हम कैंसिल कर दें। थर्ड में लिखा हुआ है एन, थर्ड ऑप्शन कैंसिल, और यहाँ पे लिखा है द सेकंड वाले ऑप्शन में, तो द भी नहीं आएगा वन रुपी नोट के आगे, क्योंकि वन रुपी नोट में कुछ ऐसा नहीं है कि द लगाया जाए, और इसके बारे में पहले भी कुछ नहीं बताया गया है, तो द भी नहीं लगेगा। अब फर्स्ट और लास्ट में से देखना है।
यहाँ पर बैगर लिखा हुआ है, बैगर को हिंदी से लिखेंगे तो बा से लिखाएगा, बा एक व्यंजन है तो इसके आगे फिर से ए ही लगेगा, अगर स्वर होता तो एन लगता। और यहाँ लिखा है एन फर्स्ट ऑप्शन में, तो ये फर्स्ट ऑप्शन भी कैंसिल, इसका राइट आंसर हो जाएगा फोर्थ ऑप्शन। मेरे फ्रेंड को रोड पर एक एक रुपये का नोट मिला और उसने डिसाइड किया कि वो उसे बैगर को, भिखारी को दे देगा। तो ये था लास्ट क्वेश्चन फर्स्ट अक्टूबर की फर्स्ट शिफ्ट का। इसके आगे के पेपर नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। Thank you.